कोतवाली क्षेत्र की 28 वर्षीय शादीशुदा महिला से ट्रेन में दुष्कर्म, महिला थाने में पांच नामजद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। Churu के कोतवाली क्षेत्र की 28 वर्षीय शादीशुदा महिला से एक व्यक्ति द्वारा ट्रेन में दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। पीड़िता की रिपोर्ट पर महिला थाने में शनिवार शाम को मुख्य आरोपी सहित पांच लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। महिला थाना पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक 28 वर्षीय शादीशुदा महिला ने रिपोर्ट दी कि उसकी शादी साल 2014 में झुंझुनू जिले के एक गांव में हुई थी। शादी के बाद वह Churu के कोतवाली क्षेत्र में किराए के मकान में रहती थी, जिसके पास ही एक ज्वेलरी शोरूम में है, जिसमें नरेंद्र नाम का व्यक्ति काम करता था। नरेंद्र उसे मोबाइल पर बात करने का दबाव बनाता था। 3 अगस्त 2023 को जब वह अपने पीहर गई हुई थी तो नरेंद्र ने कॉल कर कहा कि महिला का भाई उसके कब्जे में है, अगर वह गहने लेकर घर से बाहर नहीं आई तो उसके भाई को जान से मार देगा। जब वह गहने लेकर बाहर गई तो नरेंद्र ने चाकू की नोक पर उसे बाइक पर बिठाया और Churu ले आया। वह उसे Churu रेलवे स्टेशन ले गया, जहां से उसे दिल्ली की ट्रेन में बैठा लिया। जब ट्रेन Churu से रवाना हुई तो वह शौचालय में गई, जहां नरेंद्र उसके पीछे पीछे आ गया और चलती ट्रेन में उसके साथ दुष्कर्म किया। आरोपी उसे डरा धमकाकर अजमेर और जयपुर भी ले गया, जहां होटल में उसके साथ दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। पीड़िता ने आरोप लगाया कि आरोपी ने दस्तावेज पर भी उसे डरा धमकाकर दस्तखत करवा लिए, जिसमें मनोज, सुनील, रमेश और सुभाष ने सहयोग किया। 9 नवंबर 2023 तक आरोपी नरेंद्र ने कोतवाली क्षेत्र में उसके साथ दुष्कर्म किया। बहरहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।